Good morning, good morning from Manali. तो अभी करीब सुबह के सवा नौ बज रहे हैं और मैं अभी अपने होटल के छत से आपसे बात कर रहा हूँ। आज इकतीस तारीख दो हज़ार बाईस अक्टूबर का महीना चल रहा है और ये मेरा पंद्रहवां दिन है इस ट्रिप का। तो मैं रेडी हो चुका हूँ आज के लिए, तो देखते हैं कहाँ जाना है, पर उससे पहले ब्रेकफास्ट करना ज़रूरी है। आलू आ, मैंने गोभी पराठा मंगाया है चाय के साथ। ये आज का ब्रेकफास्ट, गोभी पराठा चाय अचार के साथ। रेट है सत्तर रुपये, चाय का रेट पता नहीं मुझे, अच्छा पचास रुपये चाय का रेट है। ये
मेरे हॉस्टल the culture nation के रूफटॉप से वादियों का नज़ारा मेरे आंखों को सुकून पहुंचाते हुए। मनालसो नदी, आयरन ब्रिज ओल्ड मनाली पर चल रहा हूँ। आज का प्रोग्राम मनाली मॉल में जाकर ही बनेगा, तो वहीं मिलते हैं आप लोगों के साथ।
ये हिमाचल टूरिज़्म का है मार्केटिंग ऑफिस, और ये मॉल रोड पे ही है, इनका जो ऑफिस है मॉल पे ही है। ये देखिए, इधर आपको अटल बिहारी जी का स्टैचू मिल जाएगा देखने को। तो मैं ज़रा जाता हूँ अंदर पता करने। सामने ये मलानी मोमोज करके है, उसी के साथ है, मैं अंदर जाके देखते हैं। तो भाइयों, हिमाचल टूरिज़्म के जो डिपार्ट जो ऑफिस है, मार्केटिंग ऑफिस, वहाँ से मुझे काफ़ी बहुत सारे इंफॉर्मेशन मिल गए। मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा बाद में एक एक करके। तो इस वक्त मैं जाऊँगा वशिष्ठ टेम्पल, ढाई तीन किलोमीटर का रास्ता होगा शायद। तो चलते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों, इस वक्त मैं बैठा हूँ S P D T C के जो बस स्टॉप है वहाँ पे इलेक्ट्रिक बस है जो वशिष्ठ टेम्पल की तरफ जाता है। पहले तो मैंने सोचा था कि पैदल जाऊँगा, लेकिन जब इलेक्ट्रिक बस मिली है मुझे यहाँ पे जो वैन है, तो उसमें जाना ही ज़्यादा सुविधा मुझे लगा। जो कि यहाँ से वशिष्ठ टेम्पल तक का किराया पच्चीस रुपये है आज की डेट पे। और वहाँ से फिर हम ट्रैक करेंगे जोगिनी फॉल का। तो अभी मैंने पूछा था तो पता है कि जोगिनी फॉल आना जाना वशिष्ठ टेम्पल से करीब एक घंटे का रास्ता है, तो एक डेढ़ घंटा वहाँ पे हम बिताएंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। तो इधर मैंने हिमाचल टूरिज़्म में पता किया है कि क्या क्या कौन कौन से इनके बसेस जाते हैं लोकल टूर पे, तो उसके बारे में भी आप लोगों को बता दूंगा। ये अब हम निकल चुके हैं यहाँ से आपका वशिष्ठ टेम्पल की तरफ, और कोशिश रहेगी जो भी दिखाने की। हम अब धीरे धीरे वशिष्ठ टेम्पल की तरफ जा रहे हैं।
अभी टाइम करीब ग्यारह दस हो रहे होंगे। बस स्टैंड से करीब ढाई किलोमीटर का रास्ता है वशिष्ठ टेम्पल का। व्यास नदी हमारे लेफ़्ट साइड से जा रही है, जा रही है नहीं बह रही है। अभी सूखी पड़ी है, मतलब बांध में बंधा हुआ पड़ा है, पानी अभी छोड़ा नहीं गया है। और वो देखिए पीक करीब आठ सौ साढ़े आठ सौ मीटर की दूरी पे है। उधर देखिए सामने गाड़ी बहुत इसको ले खा रही है। ये देखिए जगह जगह पार्किंग इस तरीके से बनाए हुए हैं। ये देखिए इन्हीं बीच में ये होटल बन रहे हैं सब, मेरे ख्याल से घर तो नहीं है। ये छोटा सा पुल पुलिया कह लीजिए, ब्रिज कह लीजिए, इसको क्रॉस करके सीधे जाना है। अब हमारी ये बस कितनी दूर जाती है ये नहीं पता। ये वाले बसेस तो यहाँ पे रुक रही हैं शायद, जो फोर्स ट्रैवलर्स हैं उनकी पार्किंग है यहाँ पे। और यहाँ से देखिए लैंडस्केप बहुत बढ़िया। तो इस तरीके की जो इलेक्ट्रिक गाड़ी है वही जाती है, यहाँ पे आती है आपके मनाली स्टैंड से, बस स्टैंड से, मनु मार्केट के पास से जो है, और ये यहाँ पे वशिष्ठ मंदिर के पास छोड़ती है। और यहीं से आगे आप लोगों को वापसी के लिए भी मिल जाएगा। और अगर अपने जोगिनी फॉल की तरफ जाना है तो कहा जाता है कि इस तरफ से जाना होता है। तो दोस्तों इस वक्त मैं खड़ा हूँ वशिष्ठ मंदिर के पास। ये देखिए पीछे वशिष्ठ मंदिर है और ये है शिव मंदिर, और ऊपर जो आप देख रहे हैं ये वाला, ये है राम मंदिर। तो तीन मंदिर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से है वशिष्ठ टेम्पल। ये इनका आर्किटेक्चर बाहर से लकड़ी का है गेट पूरा। ये देखिए कितना सुंदर बनाया हुआ है। यहाँ पे बैठ सकते हैं आराम से थोड़ी देर। तो ये देखिए यहाँ से व्यू वशिष्ठ टेम्पल का। चलिए वशिष्ठ टेम्पल से निकल के अभी हम राम मंदिर की तरफ निकलेंगे। यहाँ से निकल के हम ये सीढ़ियों के थ्रू ऊपर चढ़ेंगे राम मंदिर टेम्पल, श्री राम मंदिर। ये रहा राम मंदिर का जो टाइमिंग है वो दो से तीन बजे बंद रहता है। ये है राम मंदिर।
ये मंदिर का साइड वॉल। अब हम शिव मंदिर की तरफ निकलते हैं। वैसे सबसे पहले शिव मंदिर ही आता है अगर हम देखें तो। और ये शिव मंदिर, ये शिव मंदिर का एक से दो बजे बंद रहता है। ये ये मंदिर का गेट है यहाँ पे। अभी सवा बारह बजने को है और एक से दो बजे ये टेम्पल बंद रहता है। शायद आपको दर्शन हो जाए शिव जी के। वशिष्ठ ऋषि वशिष्ठ जी के प्राचीन मंदिर व कुंड के बा, के बाएं हाथ से हम जाएंगे इस तरफ, दाहिने हाथ में मंदिर को रखते हुए जोगनी फॉल्स की तरफ। जोगनी फॉल का रास्ता यही है, ये वाला है। अच्छा, ये राइट साइड वाला जोगनी फॉल का रास्ता है, यहाँ से जाएंगे हम। और ये देख लीजिए, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। लैंडमार्क्स, मिठाई की दुकान है और जर्मन बेकरी, जर्मन बेकरी। ये है रास्ता जोगनी फॉल्स की तरफ। खूबसूरत चलते हैं फिर इस खूबसूरत जगह को छोड़ के थोड़ा और आगे जोगनी फॉल्स की तरफ। तो दोस्तों इस वक्त मैं जोगनी फॉल का जो पहला व्यू पॉइंट है वहाँ पे पहुँच चुका हूँ। वशिष्ठ टेम्पल से करीब लगा के चलिए आधे घंटे का रास्ता है, ट्रैक है डेढ़ दो किलोमीटर का। और कुछ ये देखिए पीछे ऊपर से फॉल आपको दिख ही रहा है, ऐसा करके आ रहा है और ऐसे नीचे नीचे की तरफ जा रहा है। ये ऊपर से आ रहा है वन के वन पॉइंट सिक्स एक्स पे मैंने लिया है इसको अभी। ये देखिए ऐसे करके ये फ्लो कर रहा है, ऐसे आ रहा है। और यहाँ पे एक फॉर्मेशन तैयार हो रहा है, देखिए क्या मस्त फॉर्मेशन है। ये देखिए, इतना भी लेंगे तो आप आपको लगेगा कि पता नहीं कितना पानी निकल रहा है। तो यहाँ से चलते हैं और ये देखिए वहाँ से धूप सेकते हुए फुल। तो ये ऑटो वहाँ से मिली थी, उस तरीके की ऑटो जो मिली थी यहाँ पे उतार दिया इन्होंने मनाली के बस स्टैंड के पास, जो मॉल रोड के पास है, मनु मार्केट कह लीजिए। तो यहाँ से बसें चल रही है, ये आ रही है मनाली दिल्ली वाली बस। तो thank you. तो ये इस वक्त मैं मॉल में आशियाना करके रेस्टोरेंट पे हूँ। इस वक्त चार बज रहे हैं, पीछे काम चल रहा है, आवाज़ आ रही है इसलिए। और मैंने पाव भाजी मंगाई है, एक सौ बीस रुपये प्लेट है प्लस जी एस टी। बहुत महंगा खाना है यहाँ पे मॉल पे। ये देखिए, तो मॉल आशियाना, यहाँ पे मैंने पाव भाजी ली थी, बहुत ही वाहियात पाव भाजी थी। ये भैया मैंने लिया है सिद्धू, यहाँ का लोकल फूड है, और यहाँ से लिया है मैंने बेक डिलाइट्स। तो देखते हैं, मैं पहली बार ट्राई करूँगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से है, ड्राई फ्रूट्स की स्टफिंग है और हरी चटनी के साथ देते हैं ये। तो मैंने थोड़ा सा मीठा चटनी भी इसमें डलवाया है और मुझे उससे थोड़ा सा फ़र्क मिला, अच्छा लगा। तो ट्राई करके देखना, हरी चटनी के साथ भी और मीठी चटनी के साथ भी, और दोनों को मिला के भी। तो भैया कल का दिन भी काफ़ी थ्रिलिंग रहेगा। कल मैं जा रहा शिंकुला पास, यहाँ से बस ले लिया मैंने, हज़ार रुपये का यहाँ का टिकट है एच पी डी टी सी का से लिया है मैंने, और एच आर टी सी की बस है, वो घुमा के लाएगी आ, मनाली टू मनाली हुआ शिंकुला पास। तो I hope अच्छा रहेगा दिन कल का भी। तो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मैं जा रहा हूँ अपने होटल, मतलब hostel. Tata, bye bye.